नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, चैप्टर नंबर एक, sajedari visayparvesh के अंदर आज अपने एमसीक्यू देखेंगे पहले पार्ट के। तो पहला जो एमसीक्यू है वो क्या है, साझेदारों के लिए पूंजी पर ब्याज यह साझेदार के लिए क्या है। तो विद्यार्थी मित्रों, जब भी इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको खास ध्यान रखना है कि जो लाभानी वितरण खाते का जो फॉर्मेट है उसको याद रखो। तो लाभानी वितरण खाते में अपने क्या करते हैं, पूंजी पर ब्याज जो है वो लाभानी वितरण खाते के उधार पक्ष में लिखते हैं। तो उधार पक्ष में लिखा तो पेढ़ी के लिए वो क्या हुआ, पूंजी पर ब्याज खर्च हुआ। तो साझेदारों के लिए क्या हुआ, तो साझेदार क्या करती है, पेढ़ी क्या करती है, साझेदारों को पूंजी पर ब्याज क्या करती है, चुकाती है। इसके लिए पेढ़ी के लिए वो खर्च है और साझेदारों को वो ब्याज क्या करता है, मिलता है। इसके लिए साझेदार के लिए पूंजी पर ब्याज ये क्या गिनाया जाएगा, आवक गिना जाएगा। ओके, तो आवक जो है वो आपका सही आंसर है। याद रहेगा, साझेदारों के लिए पूंजी पर ब्याज क्या है, आवक है, जबकि sajedari पेढ़ी के लिए पूंजी पर ब्याज क्या है, खर्च है। क्लियर। दूसरा क्वेश्चन देखिए, किस पद्धति में पूंजी खाते की रकम बदलती होने से पूंजी पर ब्याज का प्रतिवर्ष बदलता रहता है। पूंजी पर ब्याज प्रतिवर्ष क्या करता है, बदलता रहता है। तो विद्यार्थी मित्रों, जब भी अपने पूंजी खाता बनाते हैं तो पूंजी खाता दो पद्धति होती है, एक स्थिर पूंजी खाता होता है, एक अस्थिर पूंजी खाता होता है। और अस्थिर पूंजी खाते का दूसरा नाम है परिवर्तनशील पूंजी खाता। इसमें पूंजी की बाकी उधार और जमा दोनों होती है। इसके लिए अस्थिर पूंजी खाते के अंदर पूंजी खाते की रकम बदलती होने से पूंजी पर ब्याज प्रतिवर्ष क्या करता है, बदलता रहता है। तो सही आंसर कौन सा है अपना, अ, अ यानी अस्थिर पूंजी खाता पद्धति। तीसरा क्वेश्चन आपको पूछा है कि परिवर्तनशील पूंजी खाता पद्धति में साझेदार के भाग का लाभ किस खाते किस पक्ष में लिखा जाएगा। तो विद्यार्थी मित्रों, आपको याद रखना है कि परिवर्तनशील पूंजी खाते में सिर्फ अपने क्या करते हैं, पूंजी खाता ही बनाते हैं। तो पूंजी खाते के अंदर साझेदार का लाभ अपने कौन सी तरफ लिखते हैं, जमा पक्ष में लिखते हैं। तो राइट आंसर क्या होगा, पूंजी खाते वो क्या होगा, जमा होगा। क्लियर। चौथा जो क्वेश्चन है वो है, यदि स्थिर पूंजी खाता पद्धति हो तो आहरण खाता बंद करके वर्ष के अंत में किस खाते ले जाया जाता है। तो विद्यार्थी मित्रों, स्थिर पूंजी खाते में दो खाते अपने बनाते हैं, एक बनाते हैं पूंजी खाता और एक बनाते हैं चालू खाता। और पूंजी खाते में सिर्फ और सिर्फ अपने क्या लिखते हैं, पूंजी की बाकी लिखते हैं। और चालू खाते के अंदर जो भी आहरण, आहरण का ब्याज, वितरण पात्र लाभ सभी अपने किस में लिखते हैं, चालू खाते में लिखते हैं। इसके लिए यहाँ आंसर आएगा चालू खाते। ओके, तो स्थिर पूंजी खाता पद्धति में आहरण खाता बंद करके कौन से खाते अपने ले जाते हैं, चालू खाते ले जाते हैं।
फिर क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए, साझेदारों के चालू खाते की उधार बाकी का ब्याज पीढ़ी के लिए क्या गिना जाता है? तो यहाँ आपको खास ध्यान रखना है कि चालू खाते की जो उधार बाकी होती है उसको अपने कहाँ ले जाते हैं? आर्थिक चिट्ठे के संपत्ति लेना पक्ष में ले जाते हैं। और संपत्ति लेना पक्ष में ले जाने के ले जाते हैं, इसके लिए वो अपने लिए क्या गिनाएगी? आवक गिनाएगी। चालू खाते की उधार बाकी संपत्ति लेना की तरफ और चालू खाते की जो जमा बाकी होती है वो पूंजी दायित्व की तरफ जाती है। क्लियर? तो राइट आंसर क्या है कि चालू खाते की उधार बाकी का ब्याज क्या गिना जाएगा? पीढ़ी के लिए आवक गिना जाएगा। छठा क्वेश्चन जो पूछा गया है कि साझेदारों के आहरण का ब्याज साझेदार के लिए क्या है? तो यहाँ खास ध्यान रखना है कि आहरण का मतलब क्या होता है? पीढ़ी में से लिया गया साझेदार निजी उपयोग के लिए जो लेता है उसे अपने क्या कहते हैं? आहरण कहते हैं। तो यहाँ क्या करेगा साझेदार? पीढ़ी को क्या करेगा? ब्याज चुकाएगा। तो पीढ़ी के लिए वो क्या है? आय है। जबकि साझेदार के लिए वो क्या गिनाएगा? खर्च गिना जाएगा। तो राइट आंसर क्या आएगा कि साझेदारों के आहरण का ब्याज साझेदार के लिए क्या है? खर्च है। क्लियर? सातवां जो क्वेश्चन है वो है लाभानी वितरण खाते की उधार बाकी अर्थात क्या? यहाँ विद्यार्थी बहुत कंफ्यूज होते हैं। उनको क्या लगता है कि जब अपने लाभानी वितरण खाता बनाते हैं तो उसके उधार तरफ क्या आता है? वितरण पात्र लाभ आता है, तो वो उसकी उधार बाकी है। तो ऐसा नहीं है बेटा, लाभानी वितरण खाते की जो उधार बाकी होती है वो पूंजी खाते के कौन से पक्ष में ले जाते हैं? अपने उधार पक्ष में ले जाते हैं। तो उधार पक्ष में कौन सी बाकी ले जाते हैं अपने बेटा? वितरण पात्र हानि की बाकी ले जाते हैं। तो ये याद रखने का कि लाभानी वितरण खाते की उधार बाकी अर्थात वितरण पात्र हानि और लाभानी वितरण खाते की जमा बाकी अर्थात वितरण पात्र लाभ। क्लियर? तो यहाँ आंसर क्या आएगा? लाभानी वितरण खाते की उधार बाकी अर्थात वितरण पात्र हानि। क्लियर? आठवां जो क्वेश्चन है वो है, यदि sajedari करार पत्र में पूंजी पर ब्याज का प्रावधान न किया गया हो तो कितने प्रतिशत ब्याज दिया जाएगा? अब यहाँ विद्यार्थी सिक्स परसेंट याद रखते हैं, वो ये याद नहीं रखते कि छः परसेंट किस पे मिलेगा। यहाँ खास ध्यान रखना है कि अकॉर्डिंग टू पार्टनरशिप एक्ट, भारतीय sajedari अधिनियम में स्पष्ट उल्लेख किया गया है कि यदि करार पत्र में उल्लेख न हो तो आहरण पर और पूंजी पर किसी भी प्रकार का कोई भी ब्याज दिया जाएगा नहीं। क्लियर? तो यहाँ आंसर क्या आएगा? कुछ नहीं। ओके, याद रहेगा, पूंजी पर ब्याज और आहरण पर ब्याज कब मिलेगा? जब sajedari करार पत्र में उल्लेख हो तभी, उल्लेख न होने पर पूंजी पर ब्याज और आहरण पर ब्याज दिया जाता नहीं है। नौवां जो क्वेश्चन है, यदि sajedari करार पत्र में स्पष्टता न हो तो पेढ़ी को साझेदार ने दी लोन पर कितना प्रतिशत ब्याज गिना जाएगा? तो यहाँ याद रखना है कि भारतीय sajedari अधिनियम के अनुसार साझेदारों ने दी लोन पर कितना प्रतिशत ब्याज चुकाते हैं? छः परसेंट ब्याज चुकाया जाएगा। क्लियर?
दसवां क्वेश्चन याद रखना है, ए बी और सी का पूंजी का अनुपात कितना है? तीन अनुपात दो अनुपात एक, और वर्ष के अंत में वितरण पात्र लाभ कितना दिया है? छियासठ हजार, तो सी को कितना लाभ मिलेगा? तो यहाँ विद्यार्थी क्या करते हैं, छियासठ हजार को तीन अनुपात दो अनुपात एक में क्या कर देंगे, वो बांट देंगे। बांटने के बाद सीधा लेके छियासठ हजार गुणे एक बटे छः करेंगे तो आंसर वो क्या लिखेंगे, ग्यारह लिख, ग्यारह हजार लिखेंगे। क्लियर। परंतु यहाँ ध्यान रखना है कि वितरण पात्र लाभ सिर्फ और सिर्फ लाभानी के अनुपात में बढ़ता है, परंतु यहाँ पे आपको क्या दिया है, पूंजी का अनुपात, तो पूंजी के अनुपात में तो लाभ को बांटेंगे ही नहीं, राइट है। तो यहाँ क्या लिखेंगे कि भारतीय sajedari अधिनियम क्या कहता है कि यदि साझेदारों पर लाभ का लाभ और हानि का अनुपात न दिया गया हो तो साझेदारों के बीच लाभ और हानि कौन से अनुपात में बांटते हैं, समान अनुपात में बांटते हैं। तो यहाँ जो वितरण पात्र लाभ छियासठ हजार दिया है उसको समान अनुपात में बांटेंगे तो आंसर आएगा बाईस हजार। कितना आएगा? बाईस हजार, ग्यारह हजार आएगा नहीं। ये खास याद रखना है, पूंजी के अनुपात में पूंजी बढ़ती है, वितरण पात्र लाभ और हानि सिर्फ और सिर्फ लाभ हानि के अनुपात में बढ़ती है। यदि दिया हो तो उस अनुपात में बांटें, न दिया गया हो तो समान अनुपात में बांटेंगे। क्लियर। तो ये थे आपके पार्ट के दिए हुए एमसीक्यू। होप सो कि आपको ये सभी एमसीक्यू समझ में आ चुके होंगे। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।